भारतीय निर्वाचन आयोग ने उत्तर प्रदेश समेत पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। उत्तर प्रदेश में कुल सात चरणों में मतदान होना है। मतदान और मतगणना की पूरी प्रक्रिया 10 फरवरी से 10 मार्च के बीच होगी। परिणामों की घोषणा 10 मार्च को होनी है। निर्वाचन आयोग ने कोरोना गाइडलाइंस के साथ चुनाव कराने का ऐलान किया है, जिसमें चुनाव लड़ने वालों के लिए कुछ नियम बताए गए हैं। 15 जनवरी तक कोई विजय जुलूस नहीं निकाल सकेंगे। वर्चुअल रैली और डोर टू डोर प्रचार करने की इजाजत। डोर टू डोर प्रचार में भी केवल पाँच लोग ही जा सकेंगे। 15 जनवरी के बाद कोरोना के हालात का रिव्यू किया जाएगा और फिर रैलियों व जनसभाओं पर फैसला लिया जाएगा। अगर रैलियों की इजाजत दी गई तो भी इसमें कोविड प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन किया जाएगा। हर रैली से पहले उम्मीदवार से शपथ पत्र लिया जाएगा। कोविड नियमों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ महामारी एक्ट, नीमा और आईपीसी के धाराओं के तहत कार्रवाई की जाएगी। राजनीतिक दलों को उम्मीदवारों और प्रत्याशियों को खुद भी अपना आपराधिक रिकॉर्ड बताना होगा। सभी दलों और प्रत्याशियों को हेट स्पीच, फेक न्यूज और Social Media platform को लेकर बेहद सतर्क रहना होगा और इसकी निगरानी भी करनी होगी। प्रत्याशियों को ऑनलाइन नॉमिनेशन की सुविधा दी जाएगी। सभी दलों और प्रत्याशियों को चुनावी अपराध के संबंध में एडवाइजरी जारी की जाएगी। कोड ऑफ कंडक्ट का सख्ती से पालन करना होगा। चुनाव में हार जीत तय करने वाले वोटर्स के लिए भी निर्वाचन आयोग ने कुछ घोषणा की है। कोरोना संक्रमित भी वोट डाल सकेंगे, उनके लिए पोस्टल बैलेट की सुविधा। 80 प्लस सीनियर सिटीजन्स और दिव्यांगों के लिए डोर स्टेप वोटिंग की सुविधा। 16 फीसदी पोलिंग बूथ बढ़ाए गए हैं। दो लाख पंद्रह से ज्यादा पोलिंग स्टेशन बने हैं। एक पोलिंग स्टेशन पर मैक्सिमम वोटर्स की संख्या 1500 से घटाकर 1250 कर दी गई। महिला वोटर्स को बढ़ावा देने के लिए हर विधानसभा में कम से कम एक पोलिंग बूथ को एक्सक्लूसिवली महिलाएं ही मैनेज करेंगे। वोटर्स अगर चुनाव में धांधली देखें तो सी विजिल ऐप पर शिकायत कर सकते हैं। आयोग तत्काल 100 मिनट के अंदर एक्शन लेगा।